नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार पुनः TARGET with Alok online institute में। मैं गौरव निरंजन। आज हम आपसे बात करने आए हैं CTET, जो कि परीक्षा पाँच जुलाई को होनी थी, लेकिन कोविड उन्नीस के कारण इस परीक्षा को डिले कर दिया गया। अभी तक तो सूत्रों के हवाले से न्यूज है कि ये परीक्षा डिले हो गई और जब तक सामान्य स्थिति नहीं हो जाती है तब तक इस परीक्षा को नहीं कराया जाएगा। लेकिन अगर हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पर आप लोगों को बताएं तो ये परीक्षा लगभग लगभग आपकी सितंबर से पहले होने वाली नहीं है, क्योंकि बृहद स्तर पर एक परीक्षा होती है CTET, केंद्रीय टीचर एबिलिटी टेस्ट, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा, जिसमें पूरे देश से प्रतिभागी पार्टिसिपेट करते हैं। कहीं पर भी सेंटर बनाए जाएं, अगर वहां पर मरीज पाए जा रहे हैं तो शायद उस कंडीशन में वहां पर एग्जाम कराना संभव ना हो। इसलिए जब तक इसके नतीजे आ रहे हैं कोविड उन्नीस से संबंधित, संक्रमण से संबंधित, तब तक इस परीक्षा को नहीं कराया जाएगा। इसलिए उम्मीद की जा रही है कि परीक्षा जो आपकी है वो सितंबर तक आयोजित की जाएगी। अगर अभी हम बात कर रहे हैं तो मई अंतिम में है हम लोग, जून जुलाई अगस्त, हमारे पास पूरे नब्बे दिन का कोर्स है। पूरे हमारे पास इतने पर्याप्त दिन हैं कि इन पर्याप्त दिनों में हम बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। लॉकडाउन के पहले भी आपके लिए कुछ क्लासेस संचालित की गई थी CTET के लिए, जिसमें पर्यावरण और साइकोलॉजी की क्लास और एक आपके चहेते सर ravi sir की क्लास भी थी, जिसमें सर ने आपको रूपरेखा बताई थी। उसी को हम लोग कंटिन्यू कर लेते हैं। बीच में ब्रेकडाउन हो गया था, लॉकडाउन था, कई सारी समस्याएं हो गई थी, इंस्टीट्यूट आ नहीं पा रहे थे, तो यहाँ से एक फिर से एक बार हम लोग यहाँ से बैच को संचालित कर रहे हैं CTET के लिए, जो आगामी परीक्षा आपकी और एक महत्वपूर्ण परीक्षा है। और आप देख ही रहे हैं कि उनहत्तर हजार की वैकेंसी अगर क्लियर हो जाती है तो वो एक अच्छे स्कोर के साथ आपको अगली भर्ती जब भी आएगी उसमें बैठने का मौका मिल सकता है। तो ईमानदारी पूर्वक इसको आपको पढ़ना है। साथ ही साथ आपके पास एक प्लस पॉइंट ये है कि वर्तमान समय में लॉकडाउन चल रहा है, बाहर आप जा नहीं पा रहे हैं, जो समय है उसको अन्य सोशल वेबसाइट पर या अन्य जगह सोशल मीडिया के माध्यम से व्यर्थ ना करें, बल्कि उस समय का उपयोग करें। ऐसा बार बार नहीं होता है। अगर कोविड उन्नीस आया है, अगर हमारे लिए ये एक विषम परिस्थिति है, तो इस विषम परिस्थिति में हमें अपने व्यक्तित्व को, हमें अपनी पढ़ाई को, हमें अपने जज्बों को सलामत रखना है, अपने चीजों को हमें अच्छे से बनाना है कि जब भी हमें मौका मिले और उस मौके में हम बाजी मार जाए, ठीक ना। चलिएगा तो मैं आपको पर्यावरण पढ़ाऊंगा CTET के लिए, और पर्यावरण में बिल्कुल बेसिक से मैं आज स्टार्ट कर रहा हूं। पिछले दो लेक्चर हमारे पड़े हुए हैं, जिसमें मैंने एक में परिवार आपको समझाया कि परिवार क्या होता है, और दूसरे लेक्चर में मैंने आपको ये बताया था कि पैडागॉजी से किस प्रकार प्रश्न आते हैं। हम यहाँ प्रमोशन वीडियो में कुछ पैडागॉजी भी देखेंगे और कुछ आ, जो टॉपिक आते हैं वो। एक बात हमेशा याद रखिएगा, कई सारे संस्थान कोर्स को संचालित करते हैं, CTET और टेट का सिलेबस क्या है यही मालूम नहीं। CTET आपका जो होता है वो पूरे भारत को समेकित करता है, पूरे भारत की विविधता के बारे में या पूरे भारत में जो आयोजन किए जा रहे हैं, अब जो पूरे भारत का पर्यावरणीय अध्ययन है उससे संबंधित प्रश्न पूछता है। जबकि टी ई टी जो केवल उत्तर प्रदेश की परीक्षा, उसमें इतना सब कुछ नहीं पूछा जाता है। इसमें आप पिछला वीडियो देख सकते हैं, उसमें मैंने सिलेबस बताया आपको, पांच छह यूनिट हैं आपकी, जिसमें भोजन है, आश्रय है आपका, जीव जंतु है, पौधे हैं, मानचित्रण का अध्ययन है, ठीक ना, परिवार है, आश्रय है। इन सारे टॉपिकों को यहाँ पर हमें पढ़ना है, ठीक ना। पारिस्थितिकी तंत्र भी मैं आपको पढ़ाऊंगा, जिस हिसाब से जिस पैटर्न के आधार पर प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसी पैटर्न पर आपका बैच संचालित किया जाएगा। आज जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, मानचित्रण पर आधारित प्रश्न कराऊंगा मैं आपको। पहले मानचित्र समझाऊंगा कि किस प्रकार से आपको मानचित्र से संबंधित प्रश्न समझने हैं और उनका आंसर देना है। एग्जाम्पल के तौर पर आपने अगर कभी भी सीटेट का एग्जाम दिया हो या फिर सीटेट की कोई एग्जाम की कोई आपने गाइड खरीदी हो जिसमें प्रीवियस ईयर के या मॉक टेस्ट पेपर हो, तो आप आमतौर पर ऐसा क्वेश्चन पाते होंगे कि एक व्यक्ति गुजरात से यात्रा प्रारंभ करता है, अरुणाचल प्रदेश की यात्रा करता है, बीच में उसे कौन कौन सी नदियों से होकर गुजरना पड़ेगा, है ना। एक व्यक्ति है जो भारत के सबसे उत्तरी बिंदु से यात्रा प्रारंभ करता है, भारत के सबसे दक्षिणी बिंदु की ओर जाता है, उसे कौन कौन सी पर्वतमालाओं को लांघना पड़ेगा। एक व्यक्ति है जो केरल से यात्रा प्रारंभ करता है और पश्चिम बंगाल पहुंचता है, केरल से यात्रा करता है और पश्चिम बंगाल पहुंचता है, बीच में कौन कौन से राज्यों से होकर उसे गुजरना पड़ेगा। इस प्रकार के प्रश्न पूछता है सीटेट। तो इन प्रश्नों को हम भूगोल के नजरिए से पहले एक बार देख लेते हैं, मानचित्र का बहुत अच्छे से पहले अध्ययन कर लेते हैं और उस मानचित्र पर आधारित जो प्रीवियस ईयर में आपके प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों को भी हम सॉल्व करेंगे। हमारा तरीका यही होगा, चाहे प्रमोशन वीडियो में हो, चाहे यहां पर हो या चाहे क्लास में हो, हमारा उद्देश्य यही रहेगा कि हम पहले टॉपिक को समझें और उस टॉपिक से संबंधित सीटेट में जो जो प्रश्न पूछे गए हैं उन प्रश्नों का हम तार्किक विश्लेषण करें। आइएगा तो मानचित्र पर आधारित अध्ययन करते हैं। ये भारत का मैंने मानचित्र लगाया हुआ है और सबसे पहले यहां पर मैं ये बता देना चाहता हूं कि वर्तमान समय की बात करें तो भारत में राज्य, वर्तमान समय की बात करें तो भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? वर्तमान समय की बात करें तो भारत में राज्यों की संख्या अट्ठाईस है। और साथ ही साथ हमारी यूटीज यानी केंद्र शासित राज्यों की बात करें, केंद्र शासित, और वर्तमान में अगर हम केंद्र शासित राज्यों की बात करें, केंद्र शासित राज्य, तो इनकी संख्या भी आठ है। इनकी संख्या कितनी है? आठ है। पहले अगर हम बात करें तो पहले भारत में उनतीस राज्य हुआ करते थे, उनतीस राज्य हुआ करते थे और उनतीस राज्यों में जम्मू कश्मीर भी हुआ करता था। लेकिन जम्मू कश्मीर को जम्मू कश्मीर से दो केंद्र शासित राज्य बना दिए गए। एक केंद्र शासित राज्य का नाम लद्दाख और दूसरे केंद्र शासित राज्य का नाम जम्मू कश्मीर। तो अगर उनतीस राज्य थे तो एक राज्य कम हो गया, कितने बचे? अट्ठाईस। तो अट्ठाईस राज्य हो गए। केंद्र शासित राज्य पहले सात हुआ करते थे, अब दो केंद्र शासित राज्य और बढ़ गए। कौन से? एक लद्दाख, एक जम्मू कश्मीर। तो सात प्लस दो कितने हो गए? नौ। लेकिन उसके बाद <coughs> दादर एवं नागर हवेली और दमन एवं द्वीप को मिलाकर एक केंद्र शासित राज्य बना दिया गया। तो इनकी फिर से संख्या कितनी हो गई? इनकी फिर से संख्या एक कम हो गई, यानी नौ में से अगर एक माइनस करेंगे तो कितना हो जाता है? तो इनकी संख्या आ जाती है आपकी आठ। तो वर्तमान समय में अगर राज्य पूछे तो अट्ठाईस और केंद्र शासित राज्य पूछे तो आठ। इन अट्ठाईस राज्यों को आपको लिखना है और उनसे संबंधित उनकी राजधानियां भी लिखनी है। सीटेट में पूछा गया प्रश्न है, चार राज्य दे देता है, उनकी राजधानियां दे देता है, पूछता है बताइएगा कौन सी सही सुमेलित नहीं है, कौन सी सही सुमेलित नहीं है। तो अट्ठाईस राज्यों का पहले हम विवरण दे देते हैं आपको। अट्ठाईस राज्यों की पहले हम बात कर लेते हैं, साथ ही साथ उनकी हम राजधानी भी आपको बोलते जाएंगे अट्ठाईस राज्यों की। देखिएगा, अगर राज्यों की बात करें तो हम सबसे ऊपर वाली दिशा आपको याद रखनी है। हम मानचित्र का अध्ययन कर रहे हैं आज। ऊपर वाली दिशा याद रखनी उत्तर होती है, नीचे वाली दिशा दक्षिण होती है, आगे वाली दिशा पूरब होती है और पीछे वाली दिशा पश्चिम होती है। आगे वाली दिशा पूरब होती है और पीछे वाली दिशा पश्चिम होती है। प्रश्न पूछ लेता है कि यदि कोई व्यक्ति पूर्व से पश्चिम आ रहा है तो बाबू हमें इतना तो पता होना चाहिए कि भारत के सबसे पूरब में क्या और भारत के सबसे पश्चिम में क्या है। तो अगर भारत के सबसे पूर्व में बात करें तो भारत के सबसे पूर्व में जो राज्य है उस राज्य का नाम है अरुणाचल प्रदेश। ये बात आपको याद रखनी है, अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश की अगर हम राजधानी की बात करें तो ईटानगर। भारत का सबसे पश्चिमी राज्य की बात करें तो सबसे पश्चिमी राज्य आ जाता है गुजरात, और गुजरात की राजधानी गुजरात, गुजरात की राजधानी की बात करें तो गांधीनगर। अब सबसे उत्तरी राज्य, केंद्र शासित राज्य नहीं उत्तरी, तो जब तक जम्मू कश्मीर राज्य था तो मैं बताता था भारत का सबसे उत्तरी राज्य जम्मू कश्मीर है, लेकिन अब ऐसी स्थिति नहीं है। अब चूंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख तो केंद्र शासित राज्य हो गए, तो सबसे उत्तरी जो राज्य है वर्तमान में भारत का, उसका नाम है हिमाचल प्रदेश। भारत का सबसे उत्तरी राज्य, तो सबसे उत्तर में जो हो जाएगा वो हो जाएगा हिमाचल, हिमाचल प्रदेश। ये क्या है? ये सबसे उत्तर में है। और सबसे दक्षिण की बात करें तो सबसे दक्षिण में यहां पर कौन सा राज्य है? तो सबसे दक्षिण में राज्य जो है, इस राज्य का नाम है तमिलनाडु। इस राज्य का नाम क्या है? तो इस राज्य का नाम है तमिलनाडु। ये भारत के चार राज्य हैं, पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण में कौन है, ठीक है ना, देखिएगा। और राज्यों की बात करें, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश की राजधानी तो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है शिमला। पंजाब जो इससे लगा हुआ है, सीमा भी पूछ लेता है, जम्मू कश्मीर की सीमा कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करेगी, दमन एवं दीव जो केंद्र शासित राज्य किस राज्य के अंतर्गत आता है, इस प्रकार से भी प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है, मैप पर आधारित अध्ययन। हिमाचल प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हरियाणा, हरियाणा ठीक ना, हरियाणा के बाद दिल्ली, यहाँ पर राजस्थान की राजधानी जयपुर है, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरला, तमिलनाडु, तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती, ठीक ना, अभी है नहीं, लेकिन दो हज़ार चौबीस में, अभी जब वर्ष दो हज़ार चौदह में आंध्र प्रदेश से तेलंगाना का पृथक्करण किया गया था तो दोनों की सम्मिलित राजधानी हैदराबाद है अभी तक। लेकिन ये कहा गया कि विधानसभा, विधान परिषद या प्रशासनिक कार्यालय बनाने में कुछ समय लग जाएगा आंध्र प्रदेश को, इसलिए कहा गया कि वर्ष दो हज़ार चौबीस तक दोनों की राजधानियां एक रहेगी हैदराबाद, यानी आंध्र प्रदेश की राजधानी वर्तमान में हैदराबाद है और तेलंगाना की राजधानी भी वर्तमान में अहमदाबाद सॉरी हैदराबाद है। लेकिन बाद में वर्ष दो हज़ार चौबीस के बाद आंध्र प्रदेश की नई राजधानी जो होगी वो अमरावती होगी और तेलंगाना की जो राजधानी होगी वो हैदराबाद, ठीक ना। उसके ऊपर बढ़ेंगे तो यहाँ पर उड़ीसा है, उड़ीसा के बाजू में छत्तीसगढ़ है, छत्तीसगढ़ के बाजू में मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश से ही छत्तीसगढ़ का पृथक्करण हुआ है। उसके बाद मध्य प्रदेश के ऊपर अगर बढ़ेंगे तो उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश के बाजू में बिहार है, बिहार के दक्षिण में झारखंड है, बिहार के द्वारा ही झारखंड का निर्माण हुआ था, ठीक ना। उसके बाद यहां पर देखेंगे तो पश्चिम बंगाल है और पश्चिम बंगाल के उत्तर में सिक्किम है। आगे बढ़ेंगे तो अरुणाचल प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश के नीचे नागालैंड है, नागालैंड के नीचे मणिपुर है, मणिपुर के नीचे मिजोरम है, मिजोरम के पश्चिम में त्रिपुरा है और त्रिपुरा के ऊपर की ओर देखेंगे तो मेघालय। ये भारत के अट्ठाईस राज्य हैं। इन राज्यों की राजधानी आपको लिखनी है, बहुत टफ कार्य नहीं है, आराम से बखूबी आप कर सकते हैं। कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ेगा, समय है। राजधानियां मुझे तो याद हैं, आप लोगों में से भी अधिकांश लोगों को याद होगी। जिन लोगों को याद नहीं है वो क्या करिएगा, पहले सभी राज्यों को लिखिएगा और उनसे संबंधित उनकी राजधानी, और दिन में सिर्फ दो बार पढ़ लीजिएगा, गारंटी से याद हो जाएंगी। इतनी हो गई। अगर यहां के बाद अगर हम भारत के राज्य केंद्र शासित राज्यों की बात करते हैं तो वर्तमान में जो भारत में केंद्र शासित राज्य हैं उन केंद्र शासित राज्यों की संख्या कितनी है, तो केंद्र शासित राज्य जो है वो आठ है। अब केंद्र शासित राज्य कितने हैं, यूटीज बोलते हैं। अब इनकी संख्या आठ, आठों के हम नाम लिख रहे हैं, समझिएगा। सबसे उत्तर से बात करते हैं तो सबसे उत्तर में यहां पर कौन सा दिख रहा है आपको, लद्दाख, और लद्दाख के बाजू में जम्मू कश्मीर। सबसे उत्तर में क्या है, तो सबसे उत्तर में लद्दाख है, और लद्दाख के नीचे जम्मू कश्मीर है, जम्मू कश्मीर, ठीक ना। उसके और नीचे देखेंगे तो यहां पर आपको आ, पंजाब, हरियाणा और यहां पर आपको एक मिल जाएगा चंडीगढ़, और चंडीगढ़ के नीचे हमारी राजधानी मिल जाएगी दिल्ली। चंडीगढ़, उत्तर से दक्षिण का क्रम लिख रहे हैं हम, चंडीगढ़, चंडीगढ़ के बाद क्या मिल जाएगी, चंडीगढ़ के बाद दिल्ली, चंडीगढ़, चंडीगढ़ के बाद दिल्ली है। नीचे बढ़ेंगे तो दादर एवं नागर हवेली और दमन एवं दीव को एक कर दिया गया है। दादर एवं नागर हवेली एवं दमन दीव एवं दमन दीव, ठीक है ना, इसको एक कर दिया गया है। उसके बाद चलेंगे तो आपका आ जाएगा पुदुचेरी। पुदुचेरी, पुदुचेरी के बाद कौन सा मिल जाएगा हमें, अरब सागर में एक द्वीप है जिसका नाम है लक्षद्वीप, और लक्षद्वीप के नीचे कौन सा मिल जाएगा, तो लक्षद्वीप के नीचे हमें मिल जाएगा <coughs> सॉरी लक्षद्वीप के नीचे नहीं बल्कि लक्षद्वीप के विपरीत दिशा में बंगाल की खाड़ी में यहाँ पर एक है, यहाँ पर अंडमान निकोबार है और यहाँ पर ये लक्षद्वीप है, ये आपका यहाँ पर पुदुचेरी है। तो हम काउंटिंग कर लें अगर, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये एक ही है पूरा, हम ऐसे लिख भी दे रहे हैं एक दो तीन चार पांच छह सात और अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार क्या हो जाएगा आठ। ये आपके आठ केंद्र शासित राज्य हैं। राजधानी आपको अपने आप लिखनी है। अब यहां पर जो विशेष है उसकी बात करते हैं हम। पुदुचेरी, पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित राज्य है, पूछा गया प्रश्न है, पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित राज्य है जिसका विस्तार तीन राज्यों में है। पुदुचेरी एक ऐसा केंद्र शासित राज्य है जिसका विस्तार अन्य तीन राज्यों में है। इसका विस्तार जो है वो तीन राज्यों में, कौन कौन से तीन राज्यों में? केरल में है, तमिलनाडु में है, केरल, तमिलनाडु और साथ ही साथ आंध्र प्रदेश। केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में इसका विस्तार है। अगर हम बात करें केरल की, तो केरल में इसका एक जिला है, यहां पर केरल में इसका जिला है जो कि भारत का सबसे छोटा जिला है, माहे।
केरल में इसका एक जिला है और केरल में इसका जो जिला है, इस जिले का नाम क्या है? माहे, माहे जिला, ठीक ना। तमिलनाडु में इसके दो दो जिले हैं तमिलनाडु में, एक का नाम है कराईकल, कराईकल, कराईकल जिला है एक, और एक जिले का जो नाम है वो है पांडिचेरी। एक कराईकल है और दूसरा है पांडिचेरी। और आंध्र प्रदेश में इसका जो एक जिला है उस जिले का नाम है यनम। क्या नाम है उस जिले का नाम क्या है? तो उस जिले का नाम है यनम। हम मानचित्र में आपको दिखा देते हैं, ये देखिएगा, ये लिखा है यनम, यहां पर ये लिखा है यनम, पांडिच तमिलनाडु में लिखा है पुदुचेरी या पांडिचेरी, और ये लिखा है यहाँ पर कराईकल। तो इसके अंतर्गत चार जिले आते हैं जिनका विस्तार अलग तीन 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 राज्यों में है, पूछ लिया जाता है, पूछ लिया जाता है। अब देखिएगा <clears throat> यहां से वो एक नया क्वेश्चन बनाता है। अभी तक जब तक जम्मू कश्मीर राज्य हुआ करता था, मैं स्वयं पढ़ाता था कि भारत का जो सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य है वो मैं बताता था चंडीगढ़ है, क्योंकि जम्मू कश्मीर तो राज्य थे जब। अब अगर आपसे पूछे कि भारत का सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य कौन सा है, तो भारत का सबसे उत्तरी केंद्र शासित राज्य जो है वो लद्दाख है। कौन सा है? लद्दाख है। और भारत का सबसे दक्षिणी पूछे तो भारत का सबसे दक्षिणी जो केंद्र शासित राज्य है वो कौन सा हो जाएगा? वो अंडमान निकोबार हो जाएगा। वो कौन सा हो जाएगा? वो अंडमान निकोबार। तो ये तो हमारे राज्यों की बात हुई। अब इसमें थोड़ा एक क्वेश्चन यहां से ये बनता है, उत्तर प्रदेश की सीमा मान लीजिएगा ऐसे पूछ लिया जाता है, हम उत्तर प्रदेश के संदर्भ में बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश की सीमा कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करती है। उत्तर प्रदेश की सीमा कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करती है, मध्य प्रदेश की सीमा कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करती है, इस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। ये आपको समझना है। अगर ये आप तभी समझ पाएंगे जब आपके दिमाग में जब आपके दिमाग में मानचित्र बनेगा, और आपके दिमाग में मानचित्र जब बनेगा जब आप अभ्यास करेंगे। कैसे अभ्यास करना है समझ लीजिएगा। मानचित्र को आप अपने दिमाग में तब स्थापित कर सकते हैं जब उसे आप बार बार देखेंगे, और बार बार हम समय भी आपको बता देते हैं कि आपको कब देखना है। आपको सोने से पूर्व इसको एक बार अच्छी नजरों से जरूर देखना है। अच्छी नजरों से मतलब है कि ऐसे नहीं बस देख लिए वो रख दिया, नहीं, आपको ऐसा नहीं है, आपको अच्छे से देखना है, उस पर पांच से सात मिनट देना है। हाँ, उत्तराखंड है, यहाँ पर हिमाचल प्रदेश है, सिक्किम है, पूर्वोत्तर भारत है, इस प्रकार से आपको ध्यान देना होगा उस पर। जब तक ध्यान नहीं देंगे जब तक आपको मजा बाबू नहीं आएगा। अब मान लीजिएगा उसने कहा कि बताइएगा, <coughs> देखिएगा मैं क्वेश्चन नहीं दिखा देता हूं आपको।
<coughs> दो हज़ार सोलह के सीटेट में पूछा गया क्वेश्चन है। दो हज़ार सोलह में निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य जम्मू कश्मीर के पड़ोसी राज्य है? निम्नलिखित में से कौन से राज्य जम्मू कश्मीर के पड़ोसी राज्य है? वर्ष दो हज़ार सोलह में जम्मू कश्मीर राज्य था, केंद्र शासित राज्य नहीं था। देखो ऐसा क्वेश्चन पूछा गया ना, मैं प्रमाण सहित लाया हूं कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब देख लीजिएगा जम्मू कश्मीर, तो हम अगर इसको पूरा जम्मू कश्मीर मान लें इसको ऐसा, तो जम्मू कश्मीर आप देख लीजिएगा कौन कौन से राज्यों को स्पर्श कर रहा है, तो आप बखूबी देख सकते हैं। यहाँ पर एक हिमाचल प्रदेश को स्पर्श कर रहा है और जम्मू कश्मीर जो है वो यहाँ पर किसको स्पर्श कर रहा है? पंजाब को। तो हिमाचल प्रदेश और पंजाब को स्पर्श करते हैं। किसको स्पर्श करते हैं? हिमाचल प्रदेश और पंजाब को। आंसर हो गया। अब देखिएगा ऐसे आंसर हम, ऐसा नहीं है जरूरी कि हमारे दिमाग में पूर्ण रूप से बैठा हो मानचित्र तभी आप आंसर दे सकते हैं, और भी दे सकते हैं। अगर आप कोई से दस राज्य याद कर लीजिएगा। अब जैसे उसने कहा जम्मू कश्मीर के पड़ोसी राज्य, अब देखिएगा ऑप्शन के आधार पर उत्तर प्रदेश जो हमारा राज्य है पता है उत्तर प्रदेश जम्मू कश्मीर को स्पर्श नहीं करता है, तो ये वाला ऑप्शन तो गलत ही हो गया। हमें ये भी पता है कि राजस्थान भी उत्तर प्रदेश सॉरी राजस्थान भी जम्मू कश्मीर को स्पर्श नहीं कर सकता है, बहुत दूर है राजस्थान और कहां जम्मू कश्मीर। तो इस प्रकार से दो आंसर हमारे गलत हो गए। अब इन दोनों में डाउट बचा हमें, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और पंजाब। तो अब हमें उत्तराखंड पर बात करनी है। उत्तराखंड उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है और उत्तर प्रदेश के आगे बढ़ेंगे तो उत्तर प्रदेश के ऊपर बढ़ेंगे तो उत्तराखंड, और उत्तराखंड के ऊपर हिमाचल प्रदेश, यानी ये भी जम्मू कश्मीर को स्पर्श नहीं करता है। तो अगर आप मानचित्र का अगर आपको सही से ज्ञान नहीं होगा तो आप इस प्रकार के प्रश्न नहीं कर पाएंगे। और मैं आपसे कह रहा हूं आपको सही दिशा में सही लोगों के साथ मेहनत करनी है। गलत दिशा में गलत लोगों के साथ मेहनत करेंगे तो नतीजा अच्छा नहीं आएगा। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप हमारे साथ तैयारी कीजिए, आप हमें चुनिए। आपको लगता है कि सर बेटर पढ़ा रहे हैं, हमारा इंस्टीट्यूट आपके लिए अच्छा कार्य कर रहा है, बिल्कुल जुड़िएगा। और किसी भी प्रकार की समस्या बताइए जरूर, क्योंकि किताबों में तो सब कुछ लिखा है। अगर किताब पढ़ के ही सिलेक्शन हो जाता तो आज हम जैसे अध्यापकों, हम जैसे आपके गाइडरों की कोई जरूरत ही ना होती। समझ रहे हैं ना, बात को गंभीरता से समझिएगा। अब आइएगा तो राज्यों को हमें समझना है कि कौन से राज्य की सीमा किन राज्यों के साथ स्पर्श होती है। तो देखिएगा सिंपल सा आइडिया है, आपको ये रटना होगा, रटना होगा। और अगर रह, नहीं रटना चाहते हैं तो मानचित्र को लगा लीजिए, अच्छे से पढ़िए, कई सारे प्रश्न बनते हैं। और एक बात याद रखिएगा, ना केवल इसलिए पढ़िएगा कि हमें सीटेट का एग्जाम देना है, आप इसलिए पढ़िएगा भारत के नागरिक हैं, भारत में होने वाली घटनाएं, भारत में होने वाली घटनाओं को आप तभी पकड़ पाएंगे, तभी समझ पाएंगे जब आपको उन स्थानों की, उस राज्य की अवस्थिति पता होगी। समझ पा रहे हैं ना, समझिएगा।
मान लीजिए मैंने कहा उत्तर प्रदेश बताइए कौन कौन से राज्यों को स्पर्श करता है, आप तुरंत दिमाग बनाएंगे। आगे वाली दिशा पूरब में बिहार है, उत्तर पूरब दिशा में क्या है, उत्तर पूर्व सॉरी आगे आगे वाली दिशा यानी पूरब में क्या है, पूरब में बिहार है, नीचे वाली दिशा दक्षिण है, दक्षिण में क्या है, मध्य प्रदेश है, दक्षिण पूरब में देखिए तो झारखंड और छत्तीसगढ़ है, यानी चार राज्य हो गए यहाँ पर। इस साइड देखिए तो राजस्थान को भी स्पर्श कर रहा है, ऊपर देखे उत्तराखंड को भी स्पर्श कर रहा है, और ऊपर देखे हिमाचल प्रदेश को भी स्पर्श कर रहा है, यहाँ देखे तो हरियाणा और हरियाणा के साथ साथ दिल्ली। तो आठ राज्य एक केंद्र शासित राज्य यानी दिल्ली को स्पर्श करता है, साथ ही साथ एक देश को भी स्पर्श करता है, कौन सा, नेपाल। अब देख लीजिएगा अभी करंट का मुद्दा लिपुलेख दर्रा, लिपुलेख दर्रा चीन नेपाल ने वहां पर <coughs> अनावश्यक गतिविधियां बढ़ा दी हैं, तो लिपुलेख दर्रा आपको मालूम होना चाहिए किस राज्य में है, होना चाहिए ना। दीफू दर्रा किस राज्य में है। इस छोटे छोटे क्वेश्चन है और यहीं से वो पूछता है। आप लोग करते क्या, आप बड़े क्वेश्चनों के पीछे भागते हैं। बड़ा क्वेश्चन करेंगे तब भी एक नंबर, छोटा क्वेश्चन करेंगे तब भी एक नंबर। तो सुविधा किसमें है, हम छोटा पढ़ेंगे और कई सारे छोटे क्वेश्चनों से बड़े क्वेश्चनों को सॉल्व किया जा सकता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक ना। तो इस प्रकार से ये राज्यों को आपको याद करना होगा कि कौन से राज्य की अवस्थिति भारत में कहां पर है, ठीक है ना। अब आइएगा एक और क्वेश्चन बनाते हैं, इसमें एक टाइप का क्वेश्चन और कई बार पूछा जाता है। आपको क्वेश्चन दे देगा कि एक राज्य है राजस्थान, एक राज्य है जिसका नाम है राजस्थान। मान लीजिएगा राजस्थान की राजधानी की बात कर दी पिंक सिटी यानी जयपुर, उसने एक राजधानी की बात कर दी पिंक सिटी यानी जयपुर, और उसने कहा कि एक व्यक्ति है जो जयपुर से बिहार की राजधानी पटना जाना चाहता है, जयपुर से बिहार, लॉकडाउन में जयपुर से बिहार जाना चाहता है, बताइएगा उसे कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा। अब कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरना पड़ेगा आप स्वयं बताइएगा। क्या कोई व्यक्ति ये चाहेगा कि उसे यात्रा करनी है लंबे रूट पर यात्रा करे, वो तो शॉर्ट शॉर्ट टर्म रास्ता अपनाएगा, छोटा सा रास्ता अपनाएगा जिस रास्ते से जल्दी पहुंचा जा सके। शॉर्ट टर्म रास्ता इसलिए अपनाएगा, पेट्रोल यानी उसके ईंधन की भी बचत होगी, उसके फ्यूल की भी बचत होगी, साथ ही साथ उसका समय भी बचेगा, है ना। तो यदि राजस्थान से आप बिहार जाना चाहते हैं तो बीच में आपको कौन से राज्य को पार करना पड़ेगा, उत्तर प्रदेश राज्य को पार करना पड़ेगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश और बिहार के मध्य में राजस्थान है, ठीक है ना। अब मान लीजिएगा ऑप्शन में उत्तर प्रदेश नहीं है, ऑप्शन में है कि मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश के बाद सीधा आ, कौन सा, बिहार। तो मध्य प्रदेश के बाद आप बिहार जा ही नहीं सकते हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश और बिहार की सीमाएं स्पर्श नहीं होती हैं, बल्कि मध्य प्रदेश के बीच में यहां पर उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश और बिहार और मध्य प्रदेश ये तीनों साझा होते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश बिहार को स्पर्श करता है, उत्तर प्रदेश मध्य प्रदेश को स्पर्श करता है, लेकिन मध्य प्रदेश बिहार को स्पर्श नहीं करता है। इसलिए सटीक आंसर यही होगा, होगा ना। मान लीजिएगा आपको उसने प्रश्न दे दिया, इसी प्रकार का एक और कराते हैं।
आपको उसने प्रश्न दे दिया कि यदि कोई व्यक्ति यदि कोई व्यक्ति लॉकडाउन की कंडीशन है, चंडीगढ़, तो हमें पता चलना चाहिए कि चंडीगढ़ कहाँ है। चंडीगढ़ हरियाणा हरियाणा की भी कैपिटल है और पंजाब की। हमें पता चल गया कि चंडीगढ़, हमने देखा हरियाणा और पंजाब की कैपिटल है, उत्तर में है। कहां पर? उत्तर में। कहते हैं कि व्यक्ति हरियाणा या सॉरी चंडीगढ़ में है और वह तेलंगाना जाना चाहता है। कहां पर? तेलंगाना। आइएगा, हरियाणा है और उसे कहां जाना है? उसे तेलंगाना, तेलंगाना ही रहा। वह किस मार्ग से जाएगा या कौन कौन से राज्यों को उसे पार करना होगा? देखिएगा सिंपल सा है, हमें पता है कि पंजाब हरियाणा की सीमा पर है, कौन सा? चंडीगढ़, तो पंजाब आएगा, शॉर्ट टर्म रास्ता अपनाएगा। पंजाब के बाद उसे राजस्थान आना ही पड़ेगा क्योंकि सॉरी हरियाणा आएगा, हरियाणा के बाद राजस्थान आना ही पड़ेगा क्योंकि राजस्थान हरियाणा की सीमा साझा होती है। उसके बाद वो क्या करेगा? मध्य प्रदेश जाएगा, मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र जाएगा, महाराष्ट्र से तेलंगाना जाएगा। मार्ग बना दिया। अभी कैसे आया? ये दिमाग से आया। और दिमाग कब चलेगा? जब आपको मानचित्र याद होगा, मानचित्र आपको याद होगा। एक क्वेश्चन तो ऐसा बनता है, मैं क्वेश्चन भी कराऊंगा आपको। अगला क्वेश्चन ऐसा बनता है कि कोई उसने आपको एक राज्य दे दिया, मान लीजिएगा गुजरात, कहेगा कि एक व्यक्ति गुजरात से एक व्यक्ति गुजरात से उत्तराखंड की यात्रा करना चाहता है। हमने पता चला लिया गुजरात भाई यहां पर है, और जब भी कहे गुजरात से यात्रा, कैपिटल समझिएगा, कहां की यात्रा करना चाहता है? उत्तराखंड। बताइएगा वह किस दिशा में यात्रा करेगा, बताइएगा वह किस दिशा में यात्रा करेगा। तो जब भी दिशाओं की बात आ जाए आपको कुछ नहीं करना है, मैं सिंपल सा लॉजिक बता रहा हूं। उसने सबसे पहले जो शहर या जो राज्य आपको दिया गया है, उसने कहा गुजरात से यात्रा प्रारंभ करता है, आप कुछ मत करिए, गुजरात के सामने ऐसी चार लाइनें खींच दीजिए, ऐसी चार लाइनें खींच दीजिएगा। ऊपर वाली दिशा कौन सी हो गई है? तो इसमें ऊपर वाली दिशा जो है वो नॉर्थ है, आगे वाली दिशा जो है ईस्ट है, नीचे वाली दिशा जो है साउथ है, और पीछे वाली दिशा जो है वो वेस्ट है, वेस्ट है। उसने कहा हमने पता चला है कि उत्तराखंड यहां पर है, तो वो इस दिशा में जाएगा। अब ए वाली दिशा कौन सी है? नॉर्थ और ईस्ट के बीच में कौन सी होगी? नॉर्थ ईस्ट होगी। किस दिशा में यात्रा करेगा? नॉर्थ ईस्ट दिशा में यात्रा करेगा। दो हज़ार उन्नीस में शायद सीटेट के एग्जाम में ऐसे प्रश्न पूछे गए थे, ऐसे दो प्रश्न पूछे गए थे। कितने प्रश्न पूछे गए थे? दो। और देखिएगा ई वी एस एक ऐसा सब्जेक्ट होता है आपके सीटेट के लिए जो स्कोरिंग होता है, मैथमेटिक्स साइकोलॉजी की तरह नहीं होता है, ये स्कोरिंग होता है। आपको अगर एक टॉपिक आपने समझ लिया अच्छे से, आपको कई सारे टॉपिक हो जाएंगे। कैसे? देखिएगा, <coughs> ये तो राज्यों की बात हुई। मान लीजिएगा कई बार वो ऐसे भी क्वेश्चन पूछता है, ऐसे क्वेश्चन कि यदि कोई व्यक्ति यदि कोई व्यक्ति दिल्ली से यदि कोई व्यक्ति दिल्ली से तमिलनाडु के कन्याकुमारी की यात्रा करता है, दिल्ली से कहां जा रहा है, तमिलनाडु के कन्याकुमारी जाता है, उसे कौन कौन सी नदियों से होकर गुजरना पड़ेगा? मार्ग में उसे, जब वो ट्रेन से यात्रा कर रहा है तो मार्ग में उसे कौन कौन सी नदियां मिलेंगी? ऑप्शन ए गंगा और यमुना नदियां, ऑप्शन बी नर्मदा और ताप्ती नदियां, ऑप्शन सी ब्रह्मपुत्र और कावेरी नदी, ऑप्शन डी नर्मदा ताप्ती कावेरी गोदावरी नदी। तो आप देख लीजिएगा, जब यहां से आप यहां की यात्रा करेंगे तो गंगा नदी तो भाई उत्तराखंड से इस प्रकार प्रवाहित होती है। अब सर आपको तो मालूम है, हमें मालूम नहीं है, तो हमें भी पेट से सीख के नहीं आए थे, पढ़ाई की है, अध्ययन किया है, बातों को समझी। उत्तराखंड से एक नदी निकलती इस प्रकार जाके मिल जाती है प्रयाग में यमुना, लेकिन ये ऑप्शन में गंगा और यमुना है तो ये तो गलत हो गया। अब उसके आगे आए तो हमने यहां पर देखा मध्य प्रदेश से इस प्रकार एक नदी निकलती है नर्मदा है, और इस प्रकार एक नदी निकलती ताप्ती, तो नर्मदा और ताप्ती नदियों को पार करेगा। हमने कहा महाराष्ट्र से एक नदी निकलती है तेलंगाना आंध्र प्रदेश से होती हुई अपना डेल्टा बनाती है गोदावरी, एक और नदी निकलती है इस प्रकार अपना डेल्टा बनाती है कौन सी, कृष्णा। और यहां पर एक नदी है केरल से जो निकलती है कावेरी। तो देख लीजिएगा, अगर हम देखें तो नर्मदा है, ताप्ती है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, इन पांच नदियों से होकर उससे गुजरना पड़ेगा। अब कौन सी नदी है यहां पर ऑप्शन में, उस आधार पर हम उसका आंसर दे देंगे, उस आधार पर हम उसका क्या कर देंगे, उस आधार पर हम उसका आंसर। देखो कितना सिंपल लग रहा है। अब ये चीजें आपको तब आएंगी जब मैं आपको भारत की रिवर्स पढ़ा दूं, इंडियन रिवरों से अवगत करा दूं, और केवल इतना ही पढ़ना है कहां से निकली है, उसके बाद किस राज्य में जा रही है। देखिएगा हमारी जितनी आवश्यकता है हम आवश्यकता के आधार पर पढ़ेंगे, सुइटेबल रहेगा, सुइटेबल रहेगा। ज्यादा पढ़ लेंगे ओवरडोज हो जाएगा, आपके एग्जाम में इतना आना नहीं है, बहुत ज्यादा पढ़ लिए तो। और एक सब्जेक्ट आपको नहीं पढ़ना, आपको कई सारे सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, पांच सब्जेक्ट होते हैं सीटेट में आपके लिए, एक से पांच तक के लिए वो पांच सब्जेक्ट आपको पढ़ने होंगे। और जब वो सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे तो उनमें आपको महारत हासिल नहीं करनी है, केवल आवश्यकता, जितनी आवश्यकता है एग्जामिनर की, जितनी नीड्स है उतनी नीड्स आपको बना के रखनी है और आप एग्जाम क्वालिफाई कर ले जाएंगे, ठीक ना। इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब उसी में वो अगला क्वेश्चन इसी में परिवर्तित कर देता है पर्वतों वाला। पर्वतों के मध्य में, पर्वतों के अंदर सुरंगें बनाई जाती हैं। एक व्यक्ति है दिल्ली से कहां की यात्रा करता है, दिल्ली से यात्रा करता है कन्याकुमारी की, बताइएगा रास्ते में उसे कौन कौन से पर्वत मिलेंगे। तो पर्वतों का अध्ययन हम तभी कर सकते हैं, पर्वतों को हम तभी बता सकते हैं जब हमने पर्वतों को पढ़ा होगा। मान लीजिएगा कहता है हिमालय, तो हिमालय तो यहां पर है, तो भैया दिल्ली और हिमालय का कोई संबंध ही नहीं है। कहता है विंध्याचल और सतपुड़ा, बिल्कुल विंध्याचल और सतपुड़ा की अगर बात की जाए, अगर विंध्याचल और सतपुड़ा की बात की जाए तो यहां पर सॉरी यहाँ पर विंध्याचल है और यहाँ पर आपका सतपुड़ा है, दोनों से गुजरना। यहाँ पर कुछ पर्वत है, अजंता, बालाघाट, सतमाला, इनसे होकर गुजरना पड़ेगा। तो कौन से दो बड़े पर्वतों से होकर उसे गुजरना पड़ेगा? विंध्याचल और सतपुड़ा। किनसे? विंध्याचल और सतपुड़ा से होकर गुजरना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आपको मानचित्र पर आधारित अध्ययन करना है, ठीक है ना। मैंने आपको दो होमवर्क दिए हैं। पहला, आपको प्रत्येक राज्य के, ये देखिएगा ये होमवर्क बड़ा है, लेकिन अगर इतना होमवर्क कर लिए आप तो आपके दो से चार प्रश्न हमेशा बनेंगे। पहला क्या करना है आपको, प्रत्येक राज्य को लिखना है, उससे संबंधित उनकी राजधानियों को लिखना है, केंद्र शासित राज्यों को और उनसे संबंधित उनकी राजधानियों को। दूसरा, कौन से राज्य की सीमा किसको स्पर्श करती है, कौन से राज्य की सीमा किसको स्पर्श करती है, इसको लिखना भी है और इसको डायग्राम में देखना भी है। जो चित्र है आपका मानचित्र है, इसमें लगातार आपको देखते भी रहना है, समझ रहे ना बात। तो अगर इस प्रकार से आपने कर लिया और ज्यादा नहीं, आपने अगर दो से चार बार ही ऐसा कर लिया तो निश्चित रूप से आपको पता चल जाएगा। अब देखिएगा इसका फायदा आगे क्या होने वाला है। इसके आगे जो आपके टॉपिक है आपका एक एनिमल्स, जीव जंतु पढ़ाऊंगा मैं। मैं कहूंगा कि भारत में वर्तमान समय में पचास बाघ आरक्षित क्षेत्र है, टाइगर रिजर्व क्षेत्र पचास, और नवीनतम जो टाइगर रिजर्व क्षेत्र है वो कमलांग है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में। दिमाग दौड़ा है, अरुणाचल प्रदेश यहां पर है। यानी अब दे, पूछ देगा भारत का सबसे पूर्वी बाघ रिजर्व क्षेत्र बताएं कौन सा हो जाए, कमलांग का। क्यों? क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में है। हमने कहा गिर राष्ट्रीय अभ्यारण्य गुजरात में है, गिर राष्ट्रीय अभ्यारण्य गुजरात में है, जहां पर एशियाई शेर पाए जाते हैं। तुरंत दिमाग दौड़ा है, एशिया गुजरात मतलब बिल्कुल भारत के एकदम कहां है, पश्चिमी क्षेत्र में है, समझ रहे ना। तो इस प्रकार आपको पता चल जाएगा। मैंने कहा कि मान लीजिएगा, मैंने कहा कि सफेद सफेद टाइगर जो है मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं, तो आपने यहां पर दिमाग दौड़ा के मध्य प्रदेश यहां पर है। हमने कहा सफेद हाथी नंदनकानन अभ्यारण्य में पाए जाते हैं, नंदनकानन कहां पर है, उड़ीसा में। आपने दिमाग दौड़ाया, उड़ीसा यहां पर है। तो अगर मानचित्र का अध्ययन हो जाएगा अच्छे से तो ना केवल ये आपकी परीक्षाओं में बल्कि आपके व्यवहारिक रूप में आपकी नॉलेज को भी बढ़ाएगा। और नॉलेज को हमेशा बढ़ाते रहिएगा, जितनी ज्यादा नॉलेज होगी, जितनी ज्यादा पकड़ होगी नॉलेज पर, उतने ज्यादा एग्जाम क्लियर कर ले जाएंगे, ठीक है ना। आइएगा अब इनसे संबंधित कुछ मैंने प्रश्न लिखे थे। पहला प्रश्न तो मैं करा चुका हूं, देखिए आपके लिए मेहनत की जा रही है, देख रहे हैं ना, टाइपिंग जो टाइपिंग हमारे जो टाइपिस्ट है हमारे वो नहीं आ पा रहे हैं किसी कारणवश। आप देख रहे हैं तिरछा तिरछा से लिखा है, हैंड राइटिंग में लिखा है, ठीक ना, कोई बात नहीं है, आपको समझ में आना चाहिए बस।
कह रहा है निम्न में से कौन से राज्य यात्रा मार्ग में आएंगे यदि कोई व्यक्ति ट्रेन से गुजरात से कहां जाता है। कह रहा है यदि कोई व्यक्ति गुजरात से केरल जाता है तो मार्ग में कौन कौन से राज्य पड़ेंगे। इस सीटेट का क्वेश्चन है दो हज़ार चौदह का, ठीक ना। निम्न में से कौन से राज्य यात्रा मार्ग में आएंगे यदि कोई व्यक्ति ट्रेन से गुजरात की यात्रा करता है। देखिएगा ट्रेन से कहां की यात्रा करनी है उसे, ट्रेन से उसे यात्रा करनी है गुजरात से केरल की। देखिए तो गुजरात ये है, हमने कहा था जब भी राज्य दिया जाए आप उसकी राजधानी पकड़ेंगे, और कहां कहां गुजरात से कहां केरल, केरल यहां। तो गुजरात से वो यात्रा करेगा तो ऐसा तो जाएगा नहीं, वो सीधा सीधा छोटा मार्ग पकड़ेगा। गुजरात से कहां जाएगा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से कहां जाएगा कर्नाटक, और कर्नाटक से कहां पहुंच जाएगा केरल। यानी गुजरात और केरल के बीच में उसे दो राज्यों को और पार करना पड़ेगा, एक राज्य का नाम महाराष्ट्र और दूसरे राज्य का नाम क्या है तो कर्नाटक। आप देखिएगा ऑप्शन में है या नहीं है, ऑप्शन में महाराष्ट्र एवं कर्नाटक, देखिए ए मिल गया, ऑप्शन में ए मिल गया, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक, इन दो से यात्रा करनी होगी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यदि आप रेलगाड़ी द्वारा दिल्ली से कोलकाता जाएं, चलिए, तो आपको कौन कौन से राज्यों से होकर गुजरना होगा, ठीक ना। ये भी प्रश्न पूछा गया है, कौन कौन से राज्यों से गुजरना होगा, कहां से, दिल्ली से कोलकाता, यानी नई राजधानी से पुरानी राजधानी। आइए <coughs> दिल्ली ये है, दिल्ली और कोलकाता यानी ये है। तो यदि दिल्ली से कोलकाता जाएंगे तो आपको उत्तर प्रदेश आना पड़ेगा, उत्तर प्रदेश के बाद आपको कहां जाना पड़ेगा, उत्तर प्रदेश के बाद आपको पटना यानी बिहार, बिहार से आपका बीच में कौन सा राज्य पड़ेगा झारखंड, और झारखंड से कहां पश्चिम बंगाल, झारखंड से कहां पश्चिम बंगाल। तो एक ऐसा ऑप्शन होगा जिसमें उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड होगा, वही आंसर सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड होगा जिसमें, वही आंसर सही हो जाएगा। देख लीजिएगा उत्तर प्रदेश तो इसमें भी है, बिहार है, पश्चिम बंगाल, चलिए हरियाणा, हरियाणा तो जाएंगे नहीं हम, तो हरियाणा वाला गलत हो गया। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, ओके। उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, यही वाला, ये वाला आंसर सही हो जाएगा। ये वाला आंसर क्यों? क्योंकि दिल्ली, दिल्ली से हम कहाँ आए उत्तर प्रदेश, बिहार, बिहार से झारखंड और झारखंड से पश्चिम बंगाल। ये वाला क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें झारखंड नहीं है। ये वाला क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें इसमें हरियाणा है। ये वाला क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसमें झारखंड नहीं है। तो सबसे सटीक आंसर चौथा। अब आप सोच रहे होंगे सर के सामने तो मैप लगा है, नहीं, हमारे सामने मैप नहीं लगा। मैप नहीं होगा हम तब भी बता देंगे, क्योंकि हमारे मैप सामने नहीं है बल्कि दिमाग में है। कहां पर है? दिमाग, और दिमाग में ही आपको मैप को अपने लाना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखिएगा कह रहा गोवा के सापेक्ष बिहार की स्थिति क्या है। हमने बताया था ना, जब भी अगर आपको ऐसे क्वेश्चन पूछे जाए, देखिएगा मैं देखिएगा ऐसी बना देता हूं आपके लिए, यहां पर ये नेपाल हो गया और यहां पर ये उत्तर प्रदेश है और यहां पर ये बी एच यानी बिहार है। गोवा कहां पर है? गोवा यहां पर है। कह रहा है गोवा के सापेक्ष बिहार की स्थिति क्या है? कुछ नहीं करना आपको, लाइन ड्रॉ करनी है। हमने बताया था जब भी जिसके सापेक्ष पूछा जाए, किसके सापेक्ष पूछा जाए? गोवा, आप ऐसे चार लाइन ऐसी ड्रॉ कर दीजिएगा। आगे वाली दिशा पूरब, ऊपर वाली उत्तर, पीछे वाली पश्चिम और नीचे वाली दक्षिण। कह रहा बिहार, बिहार यानी है, यानी बिहार यहां पर है, तो उत्तर और पूरब के मध्य में कौन सा हो जाएगा? North east. तो गोवा के सापेक्ष बिहार की स्थिति क्या है? उत्तर पूर्व है। बिहार के साप सॉरी गोवा के सापेक्ष बिहार की स्थिति क्या है? तो क्या है? उत्तर पूरब है। तो देख लीजिएगा उत्तर पूर्वी दिशा ये रही, कौन सी है? उत्तर पूर्वी दिशा है। कौन सी दिशा है? उत्तर पूर्वी दिशा है। तो ये आपको याद रखना है। कह रहा है उत्तरी दिशा, उत्तरी दिशा में तो नहीं है। उत्तर पश्चिमी दिशा, उत्तर पश्चिम दिशा तो ये होगी, ये भी नहीं है। उत्तर पूर्वी बिल्कुल यही सही आंसर हो जाएगा। क्या इसके भी आगे प्रश्न है? चलिए एक प्रश्न और है, एक प्रश्न और है, इसको भी कर लेते हैं हम लोग। कह रहा है यदि कोई यात्री दिल्ली से कन्याकुमारी की यात्रा करता है तो वह किस दिशा में यात्रा कर रहा है? देखिएगा, यदि कोई व्यक्ति कह रहा है कहां से कहां, दिल्ली से कन्याकुमारी की यात्रा करता है, तो यहां पर दिल्ली है और यहां पर क्या है? तो यहां पर कन्याकुमारी है। कह रहा है दिल्ली से यदि कन्याकुमारी की यात्रा करता है, कहां से? कन्याकुमारी, कहां से? दिल्ली, कोई यात्री यात्री दिल्ली से कन्याकुमारी, तो दिल्ली यहां पर है और दिल्ली से कहां जा रहा है? दिल्ली से कन्याकुमारी। तो किस दिशा में जा रहा है? ऊपर वाली दिशा अगर उत्तर होती है तो नीचे वाली दिशा दक्षिण होती है। तो दिल्ली से वो किस दिशा में जा रहा है? दक्षिण दिशा में जा रहा है। तो कह रहा है कि उत्तर से दक्षिण जा रहा है, नहीं, उत्तर, हाँ सॉरी, उत्तर से कहां जा रहा है? तो उत्तर से ऊपर वाली उत्तर हो गई, तो उत्तर से कहां जा रहा है? तो उत्तर से किस दिशा में जा रहा है? तो उत्तर से दक्षिण दिशा में जा रहा है। पश्चिम से दक्षिण जा रहा है, नहीं, तो सबसे सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर से किस दिशा में जा रहा है? उत्तर से दक्षिण। ये जो पांच क्वेश्चन, लगभग पांच छह क्वेश्चन लाए थे हम, एक दो तीन चार पांच, ये पांच क्वेश्चन है, पांचों के पांच सीटेट में पूछे गए प्रश्न है। इसी प्रकार से वो मानचित्र पर आधारित प्रश्न लाता है, ठीक है ना। तो जैसा जैसा मैंने बताया आपको वैसा ही आपको लिखना है, वैसा ही आपको समझना है। इतना हम आपको एश्योर कर दे रहे हैं कि टी डब्ल्यू ए में आप मुस्कुराइए, पहली बात तो। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो भी बैच चलाए जाते हैं ईमानदारी पूर्वक चलाए जाते हैं, ravi sir alok sir के निर्देशन में चलाए जाते हैं, हम लोग उन पर वर्क करते हैं और प्रयास ये रहता है कि हम कम से कम पचानवे परसेंट रिजल्ट दे। पांच परसेंट इसलिए नहीं कह पाते हैं क्योंकि यदि हमारे मेहनत करने से सब कुछ हो जाता तो शायद हम आपको सीधा जॉब का कॉल लेटर ही आपका दे देते, पकड़िए ज्वाइनिंग लेटर पकड़िए आप और बस। तो हमारे साथ आपको भी मेहनत करनी है और मेहनत करते रहिएगा, आपके साथ सब अच्छा होगा। मौका है भी, फायदा उठाइए उस मौके का। समय भी है आपके पास, आपका जो एग्जाम था एग्जाम भी डिले हो गया है, उसका मौका उठाइएगा। निरंतर हमारे साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।